Hello friends, good morning, welcome back to our channel. आज मैं फिर से आ गई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो आज मैं सोमवार के व्रत के लिए जो डिश बनती है उसकी रेसिपी लेके आई हूँ। तो आज मैं जो रेसिपी लेके आई हूँ वो साबूदाना की रेसिपी है। साबूदाना मैंने धुल के भिगो लिया है अच्छे से और ये मैंने आलू को बॉयल कर लिया है, उसके बाद उसको छील लिया है। ये बॉयल्ड पोटैटो है। उसके बाद ये मैंने हरी मिर्च को कट करके रखा है और और ये मूंगफली है, ये भी मैंने थोड़ा सा हल्का सा भून लिया है इसको। तो मूंगफली भी मैं इसमें डालूँगी। तो सबसे पहले चलते हैं सोया साबूदाने और मूंगफली को पीसने के लिए, यानी कि ग्राइंड करने के लिए। तो मैं मिक्सर ग्राइंडर का यूज़ करूँगी, उसमें मैं इन दोनों को पीसूँगी। चलिए शुरू करते हैं इन दोनों को पीसना। तो अब मैं ग्राइंड करना शुरू करती हूँ। मिक्सर ग्राइंडर ले लिया है मैंने, इसका जार लिया है। जार में मैं साबूदाना डाल देती हूँ। थोड़ा थोड़ा करके मैं दो बार में इसको ग्राइंड कर लूँगी। तो पहली बार में मैं डालकर इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। इस तरह से ये जार लिया है मैंने और मिक्सर में लगा दिया और इसके बाद मैं इसको पीस लेती हूँ इस तरह से। तो मैंने एक बार ग्राइंड कर लिया, फिर इसके बाद और जो थोड़ा साबूदाना बचा है वो भी मैं इसी में डालकर एक साथ ग्राइंड कर लेती हूँ। ये इस तरह से जो बचा है मैंने इसमें भी डाल दिया। पूरा साबूदाना मैंने डालकर एक साथ ग्राइंड कर लिया। तो अब इसे खोल कर चेक करते हैं कि ये कैसा हो गया है, ग्राइंड हो गया है, पिस गया है या नहीं। तो चलिए खोल के चेक करते हैं। देखिए ये ग्राइंड हो चुका है। तो इस तरह से मैं अब इसे निकाल लूँगी एक बाउल में और इसी में मैं फिर से भुनी हुई मूंगफली डालूँगी और फिर उसे ग्राइंड करूँगी। ये देखिए साबूदाना अच्छे से पीस चुका है। अब इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ मैं। ये एक मैंने बाउल ले लिया है, इसमें इसको निकाल लेती हूँ। ये बिल्कुल लेई जैसा हो गया है। इसे सावधानी से करना है, इसे अच्छे से निकाल लेना है। उसके बाद फिर इसी में मूंगफली डाल के मैं पीस लूँगी। तो ये मैं भुनी हुई मूंगफली ले लेती हूँ और इसमें डाल देती हूँ। डालकर फिर मैं इसको ग्राइंड करूँगी। तो ये मैंने डाल दिया। अब इसके बाद मैं इसका ढक्कन लगाकर ग्राइंड कर लेती हूँ।
मूंगफली को भी मैंने ग्राइंड कर लिया, ये देखिए अच्छे से ग्राइंड हो गया। अब इसे भी इसे भी मैं एक बाउल में निकाल लूँगी। तो चलिए निकाल लेते हैं। मूंगफली भी मैंने अच्छे से पीस लिया है, इसे भी मैं निकाल लेती हूँ। ये भी बहुत ही महीन हो जाता है मूंगफली भी पीसने पे, इसे इसे भी सावधानी से ही करना है। अब मैं एक बाउल ले लेती हूँ, ये मैंने एक बाउल ले लिया। अब इसमें मैं साबूदाना जो पीस के रखा था वो इसमें मैं डाल देती हूँ। साबूदाना डालने के बाद मैं इसमें मूंगफली डालूँगी, मूंगफली डालूँगी। उसके बाद फिर मैं पोटैटो यानी आलू, पील्ड आलू को भी इसमें डालकर मैश कर लूँगी। तो ये मूंगफली भी मैंने डाल दिया। अब मैंने हरी मिर्च कट कट के रखी है, उसको मैं इसमें डाल देती हूँ। ये मैंने डाल दिया। चूँकि मैं व्रत के लिए ये रेसिपी बना रही हूँ, इसलिए मैंने रॉक साल्ट यानी कि सेंधा नमक लिया है वन स्पून, ये मैं इसमें डाल देती हूँ। इसके बाद मैंने जो आलू बॉयल करके और पील करके रखे हैं उसको मैं इसमें डाल देती हूँ। ये डाल दिया मैंने। एक एक आलू फोड़ कर इसके अंदर डालकर फिर इसके बाद मिक्स करना है। मिक्सचर एक अच्छा मिक्सचर बनाना है। अब सारी चीज़ों को एक एक में मैश करके मिक्स कर लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी। ऑयल मैंने मूंगफली का लिया है, क्योंकि फास्ट के लिए यानी व्रत के लिए मैं ये डिश बना रही हूँ, तो मैंने मूंगफली का तेल लिया। इसको पहले अच्छे से मिक्स करना है, फिर इसमें मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी। तो अब मैंने मूंगफली का ऑयल, ये मूंगफली का ऑयल है फॉर्चून का, तो ये मैं इसमें थोड़ा सा डाल देती हूँ, जिससे कि ये जो मिक्सचर बनाया है मैंने ये थोड़ा चिकना हो जाए, चिपकना बंद हो जाए। तो अब मैं इसमें डाल दिया है मैंने। अब इसे अब अच्छे से मिक्स करके इसका अच्छे से डो बना लूँगी। ये अच्छे से साफ़ हो जाएगा, पूरा चिकना हो जाएगा इस तरह से। तो ये अब एक डो की तरह बनकर रेडी हो गया है। अब मैं इसकी बड़ी बनाऊंगी। बड़ी बनाने के लिए मैंने ये मूंगफली का तेल थोड़ा सा कटोरी में यानी कि बाउल में ले लिया है। अब ये हाथ में लगा कर मैं थोड़ा थोड़ा एक एक थोड़ा थोड़ा करके इसकी वो बनाऊंगी साबूदाना बड़ी यानी कि कटलेट या साबूदाने के पकौड़े भी आप कह सकते हैं, वो मैं बनाऊंगी। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा ऑयल लेकर मैं बना लेती हूँ और सारे मैं सारे मिक्सचर का बना लूँगी, सारे डो का बना लूँगी। उसके बाद मैं इसे डीप फ्राई करूँगी। मैंने कुछ कटलेट बना लिए हैं इस तरह से, ये देखिए। और अब चलते हैं इसको डीप फ्राई करने। आप शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे डीप फ्राई करूंगी। तो चलिए चलते हैं। टिक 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 टिक।
गैस पे मैंने डीप फ्राई करने के लिए कढ़ाई रख दी है। गैस ऑन है और कढ़ाई गर्म हो रही है। कढ़ाई गर्म होने के बाद मैं इसमें ऑयल डाल देती हूँ। ये मूंगफली का ऑयल है, यानी कि पीनट ऑयल, तो मैंने डाल दिया इसमें। तो ऑयल गर्म होने के बाद मैं इसमें कटलेट को डीप फ्राई करूँगी। तो तेल गर्म हो गया है। अब मैं कढ़ाई में एक एक कटलेट को डाल देती हूँ। तो इस तरह से कुछ कटलेट मैं कढ़ाई में डीप फ्राई करने के लिए डाल देती हूँ। मूंगफली का तेल मैंने इसलिए यूज़ किया है क्योंकि ये व्रत में खाना है, खाने वाला है और और अगर आप ऐसे भी चाहें तब भी आप इसे बना सकते हैं। कढ़ाई में कटलेट एक साइड से हो गए हैं। अब मैं इसे पलट कर दूसरे साइड से भी कुक कर लूँगी, डीप फ्राई कर लूँगी। तो इस तरह से मैं पलट दे रही हूँ। पलटने के बाद दूसरे साइड से भी हो जाएगा। उसके बाद मैं इसे निकाल लूँगी खाने के लिए। तो दूसरे साइड से भी होने देते हैं थोड़ा। ये दोनों साइड से हो चुके हैं। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। आप पूरी कटलेट बनाकर और सभी को फ्राई कर लें। मैंने भी पूरे कटलेट बनाकर सभी को थोड़ा-थोड़ा करके डीप फ्राई कर लिया है। तो ये बनकर रेडी हो गए हैं। अब चलते हैं सर्विंग की प्रोसेस में। सर्विंग के लिए मैंने एक प्लेट ले ली है। प्लेट में मैं एक एक कटलेट को इस तरह से सजा दूंगी कि ये खाने में और देखने में टेस्टी लगे। तो इस तरह से मैंने लगा दिया है। Thank you friends. अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई, ये डिश अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और इसे बनाइए और मेरे वीडियो को शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।